Hello friends, welcome to homefoodrecipes. आज हम बनाएंगे खजूर इमली की खट्टी मीठी चटनी। इसे बनाना बहुत ही आसान है। इस चटनी को आप सेव पूरी, दही पूरी, पानी पूरी, भेल पूरी, रगड़ा चाट, समोसा चाट या और किसी भी चाट में यूज़ कर सकते हैं। इस चटनी के बगैर कोई भी चाट अधूरा कहलाता है। इस चटनी को आप एक बार बनाकर फ्रीज़र में दो से तीन महीने तक और फ्रिज में एक वीक तक स्टोर भी कर सकते हैं। फिर जब भी आपको किसी भी चाट में इस चटनी को यूज़ करना हो तो रूम टेम्परेचर पे आने के बाद इसे यूज़ करें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 120 ग्राम जितने खजूर लिए हैं। ये मैंने सीडलेस खजूर लिए हैं, इसमें एक भी बीज नहीं होना चाहिए और अगर आपके खजूर में बीज है तो उसे आपको हटा देना है। इस खजूर को हमें दो से तीन बार साफ़ पानी से धो लेना है। ये मैंने 40 ग्राम जितनी इमली ली है। इमली में भी एक भी बीज नहीं होना चाहिए, वरना जब आप इसे मिक्सी में पीसेंगे तो आपके मिक्सर जार की जो कटर है वो ख़राब हो सकती है। तो अब इन दोनों को एक साथ में ही हमें दो से तीन बार साफ़ पानी से धो लेना है। अब गैस पे मैंने एक कुकर गरम करने रख दिया है। उसमें हम धोए हुए खजूर और इमली दोनों को मैंने एक साथ ही धो लिया था, वो ऐड कर देंगे। अब इसमें हम एक कप जितना पानी ऐड करेंगे। 250 एम एल जितना मैंने पानी इसमें ऐड किया है। अच्छे से इसे मिक्स करके कुकर का ढक्कन बंद करके हम तीन सीटी मीडियम फ्लेम पे लगा देंगे और बाद में कुकर का जो प्रेशर है वो हमें अपने आप ही निकलने देना है। तीन सीटी के बाद कुकर को मैंने अपने आप ही ठंडा होने दिया था। अब हम इसे खोल के देख लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि खजूर और इमली दोनों बहुत ही अच्छे से बॉईल हो गए हैं और सॉफ्ट भी हो गए हैं। तो इसे अब हम टोटली ठंडा होने देंगे, उसके बाद ही हमें इसे मिक्सर जार में ऐड करके पीसना है। इसे आप गर्म में बिल्कुल भी ना पीसे, वरना जो सारा मिक्सचर है वो जार में से बाहर निकल कर उछलेगा। अब हमारे खजूर इमली दोनों टोटली ठंडे हो गए हैं, तो अब मैं इसे मिक्सर जार में ऐड करके पीस लूँगी। गैस पे मैंने एक पैन गरम करने रख दिया है और सारा मिक्सचर मैंने पीस लिया है। हमारा खजूर इमली का पल्प बनके तैयार है। इसे हम इस पैन में ऐड कर देंगे और पीसने से पहले भी आपको एक बार इसे चेक कर लेना है कि इसमें कोई बीज ना हो। जो मिक्सर जार में पल्प है उसमें भी हम आधे कप जितना पानी डाल के इसे भी पैन के अंदर ही हमें ऐड कर देना है। गैस की जो फ्लेम है वो मैंने अभी स्लो ही रखी है। अब इसमें हम आधे कप जितना यानी कि 70 ग्राम 70 ग्राम जितना गुड़ ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे देसी गुड़ लिया है, आप जो कोल्हापुरी गुड़ आता है वो भी ले सकते हैं। और साथ ही में हम सारे मसाले भी इसमें ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले हम इसमें तीखी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। एक चम्मच जितना मैं इसमें तीखी लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर रही हूँ। आधा चम्मच इसमें हम जीरा पाउडर ऐड करेंगे।
एक चम्मच इसमें हम धनिया पाउडर ऐड करेंगे। आप धनिया जीरा दोनों का मिक्स पाउडर भी ले सकते हैं, डेढ़ चम्मच जितना। स्वाद के अनुसार इसमें हमें नमक डालना है। नमक आप chutney को चखने के बाद में भी ऐड कर सकते हैं अगर कम लगे तो। आधा चम्मच इसमें हम काला नमक ऐड करेंगे। अब सब कुछ हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये मिक्सचर अभी बहुत ही गाढ़ा है तो आधा कप पानी इसमें हम और ऐड करेंगे। पूरी प्रोसेस में टोटल दो कप यानी कि 500 सौ जितना पानी यूज़ हुआ है। अब हम इसे गुड़ को मेल्ट होने देंगे। तीन मिनट उबालने के बाद हमारा जो गुड़ है वो अच्छे से मेल्ट हो गया है, लेकिन आप देख सकते हैं कि chutney का जो कलर है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं आया है। तो इस स्टेज पे मैं इसमें डेढ़ चम्मच जितना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ ताकि chutney का जो कलर है वो बहुत ही अच्छा लाल आएगा। जैसे हम बाहर मार्केट में चाट खाने जाते हैं तो chutney का कलर बहुत ही अच्छा होता है। अगर आपको कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर नहीं भी डालना हो तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये देखिए chutney का कलर जो है वो बहुत ही अच्छा लाल आया है। दो से तीन मिनट इसे हम और उबालेंगे। टोटल पाँच से छः मिनट में ही हमारी khajur imli ki chutney बनके तैयार है। टोटली ठंडा हो जाने के बाद इसे हम एयरटाइट कंटेनर में भर के फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये khajur imli ki chutney की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी दबाएं ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.